Good morning friends, कैसे हैं आप सब लोग? सो, आप सभी का welcome in the Unacademy platform. So जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अभी तक हमने सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ ज्योग्राफी NCERTs को वेल एक्सप्लेन्ड मैनर से कवर अप कर लिया है यहाँ पे। और आज से हम लोग टेंथ क्लास की ज्योग्राफी को कवर अप करेंगे यहाँ पे। क्लियर है? और आज का हमारा टेंथ क्लास का ज्योग्राफी का फर्स्ट लेक्चर रहेगा, that is from the resources and the development. Clear है? याद रखना यहाँ पे एक टॉपिक रहेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, जो बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेगा फॉर द मेंस पर्सपेक्टिव। याद रखना ये अपने आप में इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्लियर है students? So let's take a quick introduction before proceeding to our session. So मेरा इंट्रोडक्शन है स्टूडेंट्स, माई सेल्फ कनम अग्रवाल, मेरा ग्रेजुएशन आपके सामने है और मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस छः साल है और तीन साल से मैं NCERTs को पढ़ा रहा हूँ। अगर बात करें स्पेशलिटी की तो NCERT, geography, polity and current affairs में मेरी स्पेशलिटी रहती है। I am mentor and the coach for the UPSC examinations. अब देखा जाए Unacademy की तरफ से कॉम्बो प्राइसेस रिवील कर दिए गए हैं, यानी कि आपको 25% का ऑप्शनल के अंदर ऑफ मिल जाएगा, प्लस 10% का आपको referral code के अंदर ऑफ मिल जाएगा। यानी कि जीएस प्लस ऑप्शनल में नए चार्जेस आ चुके हैं for the one year, two year and the three years of the subscription. Similarly iconic GS plus optional में भी अब आप लोगों को one year, two year and the three years के subscription पैक के नए चार्जेस आपके सामने हैं। तो during the enrolment students you have to use the code rank ten. Clear है? तो यहाँ पे देखिए Unacademy की तरफ से सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप होने जा रही है थर्टीन्थ ऑफ जून को सुबह दस बजे से बारह बजे के बीच में। ये टॉप फिफ्टी रैंकर्स को गाइडेंस मिल जाएगा by the top CSE mentors. यहाँ पे आप लोग एनरोल कर पाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, अटेम्प्ट दे पाएंगे लाइव टेस्ट सीरीज को और स्कॉलरशिप मिल जाएगा आपको प्राइस वर्थ रुपीज थ्री करोड़ तक रुपी के। क्लियर है? और top fifty to get guided by the best CSE mentors. Good morning to all, good morning. अगर यहाँ पे देखा जाए तो स्कॉलरशिप में जो थ्री करोड़ तक के प्राइजेस हैं, जहाँ पे आपको मैकबुक मिल मिल सकता है, आईपैड, आईफोन और द एयरपैड जैसे आपको गिफ्ट मिल जाएंगे। सेम आपको 25 से 100% तक, सॉरी सॉरी 25% से 100% तक आपको स्कॉलरशिप ऑफ मिलता है। प्लस Unacademy की तरफ से फिजिकल नोट्स मिल जाएंगे और Abhilash Saraf sir, Shatabi Majumdar ma'am, Durga Shakti Nagpal ma'am, Rakesh Verma sir, doctor B N Ramesh sir, Krishna Mohan sir and doctor Vipin C Sharma sir के द्वारा आपको गाइडेंस मिल जाएगा। These all are the civil servants. Clear है? यहाँ पे weekly one on one personal mentoring होता है स्टूडेंट्स, जहाँ पे लिमिटेड सीट्स रह चुके हैं हंड्रेड, और ये प्रोवाइड किया जा रहा है by the Megha Gupta, Abhilash Jajos, Akash Goswami, Suresh Kumar and the Shweta Jaiswal ji की तरफ से।
अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेगा subscription ऑफर के लिए अगर आप लोग परचेज करते हैं, if you are purchasing the 2021 subscription pack, तो ये आपका pre plus mains cover up कर रहा है, तो यही पैक आपका एक्सटेंड कर दिया जाएगा अप टू द 2022 मेंस तक। याद रखें अब आपका मेंस भी इंक्लूड कर लिया गया है, यानी कि वन ईयर के अंदर आपका मेंस 2020 का फोकस किया जा रहा है, कवर किया जा रहा है, प्लस टू ईयर्स के अंदर आपका मेंस 2023 भी कवर अप कर लिया जाएगा। सो कोड अप्लाई करें RANK10 during the enrolment. Clear है? आप लोग यहाँ पे लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और लोन अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन सेक्शन में प्लस यहाँ पे लिंक गिवन है। तो Unacademy की तरफ से अनलिमिटेड सरप्राइज भी मिल रहा है आपको in the English and the Hindi language में। 20 बुक्स मिल जाएंगे आपको जो UPSC एक्सपर्ट्स के द्वारा यहाँ पे बनाई गई हैं। तो यहाँ पे worth rupees ten thousand rupees free with the one year subscription and the onwards. Clear? तो Unacademy Combat जो हर संडे होता है उसको जल्दी से अनलॉक कीजिए by using the code RANK10. कुछ नए बैचेस की बात की जाए, वन ईयर बैच जो आपका 2022 को फोकस करेगा वो नाइन्थ ऑफ जून से शुरू हो चुका है students in the English language and the Hindi language में। सिमिलरली टू इयर्स बैच आपका नाइन्थ ऑफ जून से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है जो फोकस कर रहा है 2023 को in the English language and the Hindi language में। क्लियर है? आप देख पा रहे हैं जैसा कि आप यहाँ पे प्लस subscription में आपको 36 मंथ्स, 24, 12 मंथ्स में subscription पैक मिलते हैं। सिमिलरली आइकॉनिक में 36 मंथ्स, 24 मंथ्स एंड 12 मंथ्स में आपको subscription पैक मिलते हैं। यहाँ पे सेम यहाँ पे आपको ऑप्शनल के लिए मिल जाएगा। क्लियर है? अगर स्टूडेंट्स कोई क्वेरी है तो आप लोग यहाँ पे कॉल करके या फिर WhatsApp करके अपनी क्वेरीज को सॉल्व आउट करें। तो लीजिए स्टूडेंट्स, हम लोग आज का अपना ये सेशन शुरू करते हैं आज। तो ध्यान दीजिएगा, मैं हर एक चीज़ को बेसिक से पढ़ाऊंगा और एडवांस तक लेकर चलूंगा। क्लियर है? हम कोई भी चीज़ को यहाँ पे निगलेक्ट नहीं कर सकते। Good morning Deep Dutta ji, good morning. तो मैं शुरू करता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो Resources, अगर Resources ना हो तो डेवलपमेंट नहीं होगा। याद रखना, Resources ही एक ऐसा चीज़ रहते हैं जिसके कारण हम लोग मोस्टली डेवलपमेंट करते हैं। डेवलपमेंट होगा तो हम लोग बोल सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हम लोग अचीव कर रहे हैं। तो यानी कि एक बेसिक सा फंड है, that is a Resources. Resources को हम लोग इस तरीके से यूज़ कर लें, इस तरीके से यूज़ कर लें कि हम लोग डेवलप कर सकें हर एक चीज़ को, यानी कि हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव कर सकें। क्लियर है? अच्छा, Resources भी कई तरीके रहेंगे स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। एक तो ओरिजिन के, यानी कि on the basis of origin, देखिएगा जहां पे बायोटिक एंड एबायोटिक रहता है, on the basis of origin biotic and abiotic रहेगा, ठीक है। Then after हमारे पास रहता है on the basis of the exhaustibility. Exhaustibility में क्या रहेगा, renewable and the not renewable. अब पता है क्या एग्जॉस्टेबिलिटी में क्या रहेगा, खत्म हो सकता है फिर से रिन्यू हो जाएगा, खत्म हो सकता है बट रिन्यू नहीं होगा। याद रखना, एग्जॉस्ट जितनी जल्दी यूज करोगे उतनी जल्दी एग्जॉस्ट होगा, याद रखिएगा। Good morning, good morning Anjum, good morning Varsha ji, good morning. अब यहाँ पे देखिएगा on the basis of ownership. अब ऑनरशिप में भी बहुत रोल प्ले किए जा रहे हैं, इवन करंट अफेयर्स भी बहुत आ रहे हैं, जैसा कि पब्लिक सेक्टर्स को कई बार सेल आउट भी किया जाता है। एक तो इंडिविजुअल आता है, एक तो कम्युनिटी आता है और एक आता है नेशनल एंड इंटरनेशनल में आता है। क्लियर है?
देन अच्छा, on the basis of development तो पोटेंशियल होगा, डेवलप स्टॉक होगा एंड द रिजर्व्स होंगे। क्लियर है? तो स्टूडेंट्स याद रखना, मैं फिर से दोहरा देता हूं आप लोगों के सामने, एक ही चीज को बार बार दोहराऊंगा। अगर कोई डाउट रहेगा ना हर एक चीज में तो कमेंट सेक्शन में कॉन्टिन्यूटी में लिख देना, कोई डाउट रहेगा तो ठीक है। याद रखना ये चीजें हमारे लिए बहुत बेस बना रही हैं, बहुत ज्यादा बेस बनाएंगी। और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक जरूर करना। क्लियर? अब Resources की बात करता हूं। देखो एक तो होता है नेचुरल रिसोर्स और एक होता है ह्यूमन। नेचुरल रिसोर्स में दो तरीके के Resources आ गए, एक तो हो गया रिन्यूएबल Resources जो रिन्यू हो सकता है depend upon the time, then after हमारे पास आ गया नॉन रिन्यूएबल। ठीक है, अगर मैं बात कर लूं नॉन रिन्यूएबल Resources की तो दो रहेंगे, एक तो रिसाइकलेबल मेटल और एक और, एक होगा नॉन रिसाइकलेबल। अरे नॉन रिन्यूएबल में रिसाइकल मतलब उसको रिसाइकलिंग करके फिर से यूज करना कुछ हद तक पॉसिबल रहेगा, that is the metals. Non non recyclable जैसे कि फॉसिल फ्यूल्स हो गए, अरे उसको नॉन रिसाइकल भी ले गए, एक बार एग्जॉस्ट होगा तो हम लोग ना तो उसको नॉन रिन्यू कर पाएंगे ना ही नॉन रिसाइकल कर पाएंगे। क्लियर है? Okay, good morning Komal ji. तो यहाँ तक क्लियर है। अब मैं अगर बात करूं रिन्यूएबल की तो मेरे पास एक रहता है कॉन्टिन्यूअस फ्लो और एक होता है बायोलॉजिकल। फिर आता है मेरे पास बायोलॉजिकल में दो तरीके के आएंगे, एक तो होगा नेचुरल वेजिटेशन, फिर होगा एक वाइल्ड लाइफ। क्या होगा? Wild life. ओके स्टूडेंट्स, अब से मैं शुरू कर रहा हूं, आज से ही अभी से ही कमेंट सेक्शन में तैयार हो जाओ। एक क्वेश्चन बताइए मुझे, ये इवन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं आप लोगों को बताऊं, आप लोगों को सिर्फ ये लग रहा होगा कि आज तो बहुत बेसिक पढ़ाया जा रहा है, रिन्यूएबल क्या है, नॉन रिन्यूएबल क्या है, बट आप लोग एक चीज याद रखना, Resources को हम लोग इस तरीके से यूज करें कि कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन कम हो जाए। जी बिल्कुल, अगर कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन हमारा कम होगा तो हम लोग पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट या फिर आप ऐसा बोल सकते हो क्योटो प्रोटोकॉल्स, बिल्कुल है ना, याद रखना कि ऊपर भारत बिल्कुल खरा उतर रहा है, जी बिल्कुल है ना। तो ऐसा कौन सा, ऐसा कौन सा भारत का स्टेट है, इंडिया का ऐसा कौन सा स्टेट रहेगा जहां पे हम लोग wind energy plus solar energy maximum deploy करने की कोशिश कर रहे हैं और हो भी रहा है? प्लीज कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा इसका। क्लियर है? यहां तक क्लियर है? अब आगे चलता हूं मैं यहां से। अब सुनिए बायोटिक Resources क्या चीज रहती है। देखिए बायोटिक Resources में क्या चीज दिखी हमें, कहते हैं ये एक ऐसे Resources है जो हमें मिलते हैं बायोस्फीयर से। बायोस्फीयर से जो हमें Resources मिलेंगे that is the biotic Resources. और यार बायोस्फीयर क्या होगा, जैसा कि जहां पे ह्यूमन बींग्स हैं, फ्लोरा है और फौना, यानी कि इंसान भी हो गए, पौधे भी हो गए, जानवर भी हो रहे हैं, तो बायोटिक हो रहा है, बिल्कुल है। इवन, uh, फिशरीज भी हो गए क्योंकि वाटर्स भी लेकर आना है और लाइफ स्टॉक्स भी लेकर आना है, तो that is your biotic Resources. Please comment section में जरूर लिखें मेरे क्वेश्चन का आंसर कि ऐसा कौन सा इंडिया का स्टेट रहेगा जहां पे हम लोग कॉन्टिन्यूसली क्या कर रहे हैं, विंड एनर्जी के ऊपर वर्क कर रहे हैं, क्योंकि अगर आने वाले फ्यूचर में इंडिया मोस्टली किसके ऊपर जाएगा, renewable Resources, sorry sorry renewable Resources के ऊपर अब इंडिया फोकस ज्यादा से ज्यादा करना चाहेगा। क्लियर है?
अब आता है मेरे पास ए बायोटिक। देखो बायोटिक तो फोकस कर लिया, अब what do you mean by abiotic? तो कहते हैं ए बायोटिक आर दोस, ये एक ऐसे हैं जो कंपोज करते हैं नॉन लिविंग थिंग्स को। याद रखना कौन है नॉन लिविंग थिंग्स को, उसको बोल दिया गया ए बायोटिक Resources। कोमल जी बोलते हैं कर्नाटका, दीप दत्ता जी बोलते हैं तमिलनाडु। थोड़ा सा एग्जाम्पल दीजिए प्लीज, साथ में एग्जाम्पल भी दीजिए कौन सा आ रहा है वहां पे, क्लियर है? अब देखिए रिन्यूएबल, देखो कंसेप्ट ये रहेगा, ठीक है, आपने पढ़ा हुआ है कि रिन्यूएबल सर वो चीज होती है जो यूज कर लिया फिर से रिन्यू कर दिया, यूज कर लिया फिर से रिन्यू कर दिया। अच्छा मुझे एक बात बताओ आप लोग, मैंने कोई ऐसा रिसोर्स यूज कर लिया और वो एग्जॉस्ट होगा और मुझे पता है वो रिन्यूएबल Resources के अंदर आ रहा है, मतलब उसको फिर से रिन्यू करना पॉसिबल है? जी बिल्कुल। तो ये रिन्यूएबल Resources के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है सर? सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर हमारे पास आएगा टाइम। टाइम बोल दो, स्टेज बोल दो, क्या चीज रहती है कि उसको पर्टिकुलर इतना टाइम तो दिया जाए कि वो रिसोर्स में कन्वर्ट हो सके। याद रखना क्या, रिसोर्स के अंदर वो कन्वर्ट, कन्वर्ट हो सके, जैसा कि the resources which can be renewed या फिर reproduce by the physical, chemical और the mechanical processes are known as the renewable, बिल्कुल ठीक है। और replenishable resources, correct. Solar and wind energy, water, forest and the wild life. Deep Dutta ji बोलते हैं solar panels in the agriculture field. हाँ आप ऐसा बोल सकते हो, बट यहाँ पे एक चीज मैं फोकस करना चाहूंगा आप सभी के लिए, याद रखिएगा स्टूडेंट्स, फिर आप लोगों का आंसर ये रहा, अगर जा-, अगर बहुत गहराई तक उतरना हो ना तो Rajasthan is the right answer. मैंने मैक्सिमम की बात की है, हाँ बिल्कुल ठीक है, भारत के कर्नाटका में, तमिलनाडु में भी ये प्रोजेक्ट चल रहे हैं, बट राजस्थान में मैक्सिमम है क्योंकि वहां पे एक तो विंड बहुत ज्यादा प्रिवेल करती है, विंड बहुत ज्यादा प्रिवेल करती है, प्लस वहां पे लैंड फॉर्म्स, इतने ज्यादा लैंड फॉर्म्स वहां पे नहीं रहते हैं rather than the only Aravallis, तो इसीलिए तो वहां पे सोलर पैनल्स भी इंस्टॉल करना बहुत इजी रहता है। याद रखना ये चीज को, क्लियर है। इवन, इवन भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब ऐसे कुछ इनिशिएटिव्स को लेकर आ रही है, यानी कि जो रेलवे लाइंस हैं, जो रेलवेज हैं, वो भी अब मैक्सिमम किसके ऊपर रन करेंगे, सोलर पैनल्स के ऊपर, यानी कि सोलर एनर्जी के ऊपर अब यहाँ पे रेलवेज को भी चलाने की कोशिश की जा रही है। क्लियर है? ओके, अब यहां तक क्लियर हो चुका है सभी का आई थिंक। अब मैं आगे चलता हूं। नॉन रिन्यूएबल Resources, बिल्कुल वही कंसेप्ट होगा कि एक बार यूज कर लिया फिर से रीयूज नहीं कर पाएंगे आप लोग, क्लियर है। तो लिखा कि these occur over a very long geological time, यानी कि बहुत लंबे अरसे तक, प्री कैम्ब्रियन, कैम्ब्रियन पीरियड तक। तो ये कंसेप्ट आ गया, टाइम पीरियड की मैंने बात की क्या प्री कैम्ब्रियन और कैम्ब्रियन पीरियड तक, इतने मिलियंस ईयर्स तक की मैंने बात कर ली है। यानी कि minerals, fossil fuels are the examples of the such resources. Clear है? और these resources take million of years. यहाँ पे बहुत देर की बात की गई है, यानी कि some of the resources like metals are recyclable, some like fossil fuels can not be recyclable and get exhausted. Clear है? तो क्या हो गया, एग्जॉस्टेड हो गया है। तो इसीलिए तो माय डियर स्टूडेंट्स, इसीलिए तो भारत सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन चीजों को देखते हुए प्लस, प्लस क्लाइमेट को मेन फोकस करते हुए आप लोगों ने एक न्यूज पढ़ी थी, बी एस फोर से हम लोग भारत स्टेज सिक्स इंजन्स को यूज करने लग गए। हालांकि B S six engines government of India ने 2024 में लॉन्च करना था, बट बी एस सिक्स इंजन्स को 2020 के अंदर ही लॉन्च कर दिया गया। याद रखना ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी for the for the non renewable resources, for the climate agreements, for the Kyoto protocols. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? देखो हर एक चीज को ना दूसरे करंट अफेयर से जितना मैच करोगे ना उतना डाटा, उतना पिक्चर आपकी क्लियर होती जाएगी। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब इंडिविजुअल Resources की बात कर ली जाए तो कहते हैं ये एक ऐसे Resources हैं जो प्राइवेटली ओन्ड किए गए by the citizen of India. जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि many farmers own land which is allotted to them by government against the payment of the revenue, correct. Then क्या लिखा गया, in the villages, rural areas में there are the people with the land ownership, but there are many who are landless. So urban people own plots, houses and other properties. जहां पे वो plantation करते हैं, pasture lands हैं, ponds हैं, water हैं in the wells. तो ये हो गया resource किसका, individual resource. चलिए मैं यहां से अब एक क्वेश्चन और उठाना चाहूंगा आप लोगों के लिए। यहां पे लिखा ना विलेजेस के अंदर स्टूडेंट्स, मुझे एक क्वेश्चन, एक मैं आपके लिए डिस्कस ही करना चाहूंगा कि जो हमारे पास लैंड रहती है ना, जो ज़्यादा कल्टीवेटेड नहीं है, जो ज़्यादा उपजाऊ नहीं है, बट भारत सरकार बोलती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलती है किसी भी तरीके से मॉडर्न टेक्नोलॉजी से हम लोग वो लैंड को कल्टीवेबल लैंड में कन्वर्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि non cultivable land can produce the, can emit the maximum methane gas. याद रखना, can emit the maximum methane gas, जो अगेन बहुत ज़्यादा हार्मफुल रहती है। क्लियर? आगे चलते हैं, कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्स। अब कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्स क्या होगा, जैसे कि विलेज के अंदर आ, क्या रहता है, पंचायत का जो Resources रहते हैं, लाइक द पॉन्ड्स हो गए, द वेल्स हो गए हैं, ठीक है ना, आ, तो पब्लिक टॉयलेट्स रहते हैं। तो ये क्या चीज़ें हैं, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो पब्लिक यूज कर पाएगी, यानी कि पर्टिकुलर इंडिविजुअल का नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल कि these are the resources which are accessible to all the members of the community, बिल्कुल ठीक है, यानी कि village commons like grazing grounds हो गए हैं, बरियल ग्राउंड्स हो गए हैं, विलेज पॉन्ड्स हो गए हैं, public parks, picnic spots, playgrounds in the urban area are de facto accessible to all the people living there. Clear है? अगेन करंट अफेयर मैं यहाँ पे मिक्स कर रहा हूँ, आज मैं मैक्सिमम करंट अफेयर मिक्स करूंगा, याद रखना। यहाँ पे लिखा है ना विलेज पॉन्ड्स, यहाँ पे लिखा बरियल ग्राउंड्स, यहाँ पे लिखा ग्रेजिंग ग्राउंड्स। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, मैं आप सभी से एक, एक बात बोलना चाहूंगा, आप लोगों ने पढ़ा होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सबसे बड़ी स्कीम है, that is a MNREGA scheme. तो मनरेगा स्कीम के अंतर्गत ये grazing grounds, burial grounds and the village ponds को कवर किया जाता है इन द मनरेगा। क्लियर है? आगे आता है हमारा national resources. So national resources में क्या टेक्निकली कहते हैं जो सारे रिसोर्सेस जो अपने देश से बिलोंग करते हैं, that is the national resources. Correct है? जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो country has a legal power to acquire even the private property for the public goods, यानी कि क्या करते हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी को भी एक्वायर किया जा सकता है for the welfare of the society, for the welfare of the publics. Clear? Then you, you might have seen roads, canals, railway beings constructed on the field owned by the some individuals. Urban development authorities get empowered by the government to acquire the land. Correct है स्टूडेंट्स यहाँ तक? अगर कोई डाउट नहीं है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा। आगे मेरे पास आता है यहाँ पे, गिव मी सेकंड्स। Then आगे आ रहा है हमारे पास इंटरनेशनल रिसोर्सेज। तो इंटरनेशनल रिसोर्सेज में क्या आता है कि there are the international institutions which regulate some resources, जो बेसिकली एक रिसोर्स को रेगुलेट करते हैं। क्लियर है? यानी कि the oceanic resources beyond 200 nautical miles of the exclusive economic zone. आप खुद देख पा रहे हैं यहाँ पे, आप यहाँ पे खुद देख पा रहे हैं, कहते हैं समुद्रों का resource beyond 200 nautical miles of the exclusive economic zone. तो यहाँ पे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन एक अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रख रहा है इन द करंट अफेयर्स। जैसा कि आपने अभी देखा था जो इंडिया और चाइना के बीच में प्रॉब्लम रही थी, जैसा कि आपने देखा चाइना और यूएसए के बीच में ट्रेड वॉर शुरू हुआ था, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का भी वहां पे बहुत ज्यादा मेंशन किया गया था। तो ये बेस आ गया फिर से। Clear? Then after, belonging to open oceans and the no individual country can utilize these without the concurrence of the international institutions. Clear है? आगे चलता हूं। पोटेंशियल रिसोर्सेज में क्या चीज रहेगी, यानी कि जिसमें क्षमता होगी, कहते हैं वो रिसोर्सेस जो हमें मिल जाते हैं found in the region but have not been utilized. For example, Bharat का वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया जहां पे राजस्थान है और गुजरात है, have the enormous potential for the development of the wind and the solar energy. Most important point.
मैंने सबसे पहली स्लाइड में आपसे यही जिक्र किया था कि पोटेंशियल है, विंड्स हैं, सोलर एनर्जी है, but so far these have not been developed properly. क्यों? क्यों नहीं है? क्योंकि the lack of the development in that areas, the lack of the development, वो कंसेप्ट रहेगा। क्लियर? चलें आगे। डेवलप्ड Resources क्या रहेंगे स्टूडेंट्स? कहते हैं resources which are surveyed and their quality and the quantity have been determined for the utilizations. Clear? Then stock, यानी कि जो पीछे रखा गया है स्टॉक उसके लिए, जैसा कि PDAs आया था पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशंस में, यानी कि material in the environment which have the potential to satisfy the human need, यानी कि जो एक इंसानियत की जो सेटिस्फेक्शन है उसको पूरा कर दे, that is a stock ना needs, but human beings do not have the appropriate technology to assess these. For example, water is a compound of two gases, जिसमें hydrogen है, oxygen है. However, hydrogen can be used as rich source of energy, but we do not have advanced technology to use it for the this purposes. Clear है? चलें आगे। Reserves में क्या होगा? जो पीछे स्टॉक रखा गया, सबसेट ऑफ स्टॉक, कहते हैं which can put into use with the help of existing technical known how then, but their use has not been started. These can be used for meeting future requirements. यहाँ पे important है, यानी कि आप लोग इस तरीके से उसको यूज कीजिए कि वो डिप्लीट ना हो जाए, and we can also use in our future. Clear है ना? तो like river waters can be used for generating the hydroelectric power, but presently it is being utilized only to a limited extent. Correct है? अब मैंने यहाँ पे कुछ आपके लिए कटिंग यूज किया था, एक न्यूज आई हुई थी NCERT के अंदर ही, Rio de Janeiro Earth Summit जो ब्राजील के अंदर साउथ अमेरिका में हुआ था, क्लियर है, इन द 1992। और वो क्या था, बेस क्या था, क्रक्स क्या था, that is the local, national and international actions taken by the Rio de Janeiro Earth Summit in the 1992। Focus करते हैं यहाँ पे, देखिए बोला गया कि इन द जून 1992, कि जून में 1992 में क्या होता है कि more than 100 heads of the states meet in the Rio de Janeiro in the Brazil, clear है, for the first International Earth Summit. Most important है, ये बेस बनाता है आप लोगों का, क्लियर है। सबसे पहली धरती के ऊपर समिट हुई थी जिसके अंदर 100 मेंबर्स ने पार्टिसिपेट किया था, प्लस कहां पे, Rio de Janeiro in the Brazil के अंदर। और summit was convened for the addressing क्या था, urgent problems of the environmental protections and the socio-economic development at the global level. याद रखना किसके ऊपर था base, environmental protections and the socio-economic development at the global level. Clear है? चलते हैं आगे।
इवन यहां पे बोला गया कि the assembled leaders signed the declaration on the global climate change, very important point. याद रखना, ग्लोबल पूरे विश्व की बात की गई है जो क्लाइमेट में चेंजेस आते हैं and the biological diversities. Then the Rio Con- Conventions endorsed the global forest principles and adopted the Agenda 21 for achieving the Sustainable Development Goal. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एजेंडा नंबर 21 को एडॉप्ट किया गया। क्यों, क्या था ऐसा agenda 21? That is the sustainable development goal in the 21st of the century. Clear है ना स्टूडेंट्स? कोई डाउट तो नहीं है आप लोग को यहाँ पे? Shall we proceed further? Okay, अब मैं आगे चलता हूं। अब मेरे पास आ रहा है Resources को किस तरीके से हम लोग प्लान कर सकते हैं, यानी कि क्यों प्लानिंग करना है। अरे प्लानिंग तभी करेंगे ना ताकि जो यूज किया जा रहा है लिमिटेड यूज किया जाए। अगर लिमिटेड यूज किया जाएगा वो एमिशन कम करेंगे, एमिशन कम करेंगे तो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन भी कम होगा, जिसके कारण हम लोग सेफली सर्वाइव कर पाएंगे। क्लियर? तो लिखा गया कि there are the regions which are rich in the certain type of resources. India के अकॉर्डिंगली क्या है, देखिए झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश। याद रखें ये तीनों स्टेट्स, हालांकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्रॉस कर रहा है, they are included in the tropical areas. Clear है? और यहां पे आपको मिनरल्स बहुत ज्यादा मिल जाएंगे, यानी कि किसी टाइम पे यहाँ पे वॉल्केनिज्म था, जी बिल्कुल था, तभी मिनरल्स मिल गए in the crystal form. And the coal deposits, correct, coal भी मिल जाएगा। Even Arunachal Pradesh has abundance of water resources but lack in the infrastructure development. आप देख पा रहे हैं अरुणाचल प्रदेश में वाटर Resources का भंडार है but lack in the infrastructure development. ऐसा क्यों? क्योंकि अरुणाचल प्रदेश से जो रिवर ब्रह्मपुत्र निकलती है, क्रॉस करती है कहां से? Near the Sadiya town to enter the Arunachal Pradesh, वहां से वाटर Resources बहुत ज्यादा हैं बट लैक किसमें कर गया? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में। क्लियर है? चलें आगे। ओके, अब जैसा कि देख पा रहे हैं state of Rajasthan is very well endowed with the solar and the wind energies. आप देख पा रहे हैं, क्लियर है? But lack in the water resources. क्यों? अरे क्योंकि ड्राइड एरिया आ गया, आप खुद देख पा रहे हैं, यानी कि आप ऐसा नहीं बोल सकते कि पूरे के पूरे आ, तो, आ, इंडिया के अंदर आपको properly each quantity and the quality, each sorry equal quantity and the equal quality में आपको Resources मिल जाएंगे। नहीं, कहीं पे Resources बहुत ज्यादा हैं और सेम टाइम पे that area is particularly facing the different problems. For example Rajasthan Has the abundant source for the solar and the wind energy but lack in the water resources. Same in concept of the Arunachal Pradesh, which has the abundance of the water resources but lack in the infrastructure developments. Clear? Then क्या लिखा, जैसा कि कोल्ड डेजर्ट जो लद्दाख के अंदर है वहां पे क्या रहेगा, from rest of the country से है, आइसोलेट हो चुके हैं। It has very rich cultural heritage but it is deficient in the water infrastructure and the some vital minerals. Clear? आगे चलता हूं। लिखा this call for the balanced resource planning at the national, state, regional and the local levels. Clear है स्टूडेंट्स? फिर से रिक्वेस्ट है, अगर डाउट नहीं है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, और अगर ये सेशन अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करते जाइए। लैंड Resources क्या चीज रहती हैं students? What do you mean by land resources? तो देखिए ध्यान से, यानी कि आप जमीन को किस तरीके से यूज कर रहे हो। बोला कि land is a natural resources, clear है, एक कुदरती रिसोर्स है ऑफ द utmost importance, जी बिल्कुल। However land is an assets of fine magnitude, clear, sorry finite magnitude की बात की गई है, यानी कि therefore it is important to use the available land for the various purposes with the careful planning. Very important point, यानी कि आप लोगों को केयरफुल प्लानिंग से ही काम करना चाहिए इन द लैंड, बिल्कुल करेक्ट है। क्या लिखा कि India has land under a variety of the relief features. अरे रिलीफ फीचर्स क्या रहेंगे? What do you mean by relief features? जैसा कि माउंटेन्स आ गए, कहां पे आते हैं? देखिए कई तरह के माउंटेन रहेंगे, फोल्ड हैं, फॉल्ट हैं, ब्लॉक हैं, प्लाटू आ गया साउथ इंडिया में, प्लेन्स आ गए नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, एंड आइलैंड्स आ गए अंडमान एंड लक्षद्वीप आइलैंड्स आ गए, बिल्कुल। About 43% of the land area is plains which provide facility for the agricultural industry. Important है, बोला गया कि about 43% of the land area is plain which provide the facility for the agriculture and the industries. Clear है? ये मैंने आपसे ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि यहीं पे इंडस्ट्री क्यों है, रॉ मटेरियल है, यहीं पे डेवलपमेंट क्यों है, क्योंकि इंडस्ट्री है, क्लियर है। और यहीं पे एग्रीकल्चर क्यों है, क्योंकि अगेन मेरे पास एल्यूवियल सॉइल है, करेक्ट। चलें आगे, आप देखें लिखा गया कि जो माउंटेन्स हैं account for the 30% of the total surface area of the country. Mountains में कहां पे, जैसा कि जम्मू एंड कश्मीर है, लद्दाख है स्टूडेंट्स, फोकस कीजिएगा हर एक पॉइंट को, क्लियर है। हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, then after we have the Sikkim and most point Arunachal Pradesh. तो ये इंडिया के कुछ states and the UTs can cover the 30% of the total area of the country, which includes the mountains. Clear? Different types of mountains, either the fold, either the fault, and ensure perennial. Perennial मतलब सदाबहार, सदाबहार क्यों? क्योंकि these mountains are always covered with the heavy snow. Clear? Parallel flow of the some rivers, कौन कौन सी होंगी? मोस्टली इंडस, सतलुज, ब्रह्मपुत्रा। क्लियर है ना? हम लोग हिमालयंस बोलते हैं ना, हिमालयन रिवर्स इंडस है, सतलुज है, Brahmaputra river. Provide facility for the tourisms and the ecological aspect. यहां पे देखिए क्या बात की गई टूरिज्म की, चलो मान लिया। इकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स में क्या आ रहा है माय डियर स्टूडेंट्स? सुंदरबंस में, सुंदरबंस में क्या है? मैनग्रोव्स हैं, तो इकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स के नजरिए से भी देखा जाए आप लोग को। क्लियर? चलें आगे, देन आगे चलते हैं। क्या लिखा कि about 27% of the area of the country is a plateau. अरे प्लाटू कहां पे आ गया, कहां पे आ गया प्लाटू? यहां पे देखिए इंडिया के लिए तो प्लाटू ये रहा, बिल्कुल, तो ये है, इतना एरिया कितना है? 27% है डेक्कन प्लाट। अगर डेक्कन प्लाटू की बात की है, अगर डेक्कन प्लाटू की बात की है तो मैं ये बोल सकता हूं this is my Deccan plateau, बिल्कुल, तो ये शेडेड एरिया है, this is my Deccan plateau. Clear? Then आगे चलते हैं। Of area of the country is the plateau region, it possesses rich reserves of the minerals, fossil fuels and the forest. Clear? Good morning जी, गुड मॉर्निंग। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैंने कुछ पिक्चर्स को यूज किया कि इंडिया के अंदर फॉरेस्ट कितना एरिया कवर कर रहा है, बैरन एंड अनकल्चरल वेस्टलैंड कितना है। हमने इसको, इसको डिक्लाइन करना है, याद रखना 12.01% से हमने इसको डिक्लाइन करना है। क्लियर है? और कितना डिक्लाइन करेंगे ये आपके सामने है, 8.61% का। Clear? Then area under the non agriculture uses, permanent pastures and the grazing lands, area under the miscellaneous like trees, crops and groves. अब कितना रह गया? कल्टीवेबल वेस्टलैंड्स आपके सामने है, fallow other than the current, clear है? Then current fallows, net sown area, ये जो मैंने फिगर यूज किया है ये डाटा रहेगा आपका 2011 के पर्सपेक्टिव में। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? तो आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं स्टूडेंट्स। अगर आज के सेशन में किसी को कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में अभी लिख दीजिए, और याद रखिए मेरे साथ बने रहिएगा, कल मैं Resources and Development को कवर कर लूंगा। ये दिखने में जितना इजी रहता है उसके अंदर उतने ही ऐसे क्रक्स भरे टॉपिक्स हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे प्रीलिम्स के लिए नहीं, मेंस पर्सपेक्टिव के लिए। याद रखना मेंस पर्सपेक्टिव के लिए। कल हम लोग करेंगे लैंड प्लस सॉइल, सॉइल किस तरीके से बनती है, कौन सी सॉइल कहां पे मिलेगी और वहीं पे क्यों मिलती है, और उसके क्या डेवलपमेंट, सॉरी उसके क्या एडवांटेजेस होंगे जिसके कारण इंडिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में सक्षम होगा। क्लियर? चलें, thank you students. So I hope आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। So thank you so much.